कि एक साइज नायन भी कुछ नमसीज विच रेटर ना लुकिट अफास पार साइन इस तो एड और तो इस तो थी आपको पता लगाना है कौन सा रेशियो आपका ग्रेटर है कौन सा समोल है तो लोकिट असलिशन रही केरफोली यहां पर आपको वह जो एजी मैठाट है वह ए ख्रॉस मुल्यकिलिकाशन मैठाट पॉस्टेशन में अश्य साहिए विच करें तो अफ्य तो अब यह जो अब यह क्रॉस्टिप्लाई करेंगे इस रीकी से खरेंगे आपको बना लेते हैं 3 7s are 21 and 8 to the 16 now which is greater 21 is greater in the comparison of the 16 so 7 is to 8 is greater now moving on question number 6 part number second and third यह आप खुद करेंगे by cross multiplication methods यह आपको पहले ratio को fraction में change कर देंगे फिर इसको cross multiply से चेक कर लेंगे which is greater or which is smaller ना मुविंग ओन कुछ नमर एक डिवाइड के जो यहां पर मीनिंग है वह है distribute से यहां पर आपको 84 को distribute करना इन दफार होता है ratio 5 is to 7 now look at the solution very carefully लेकि ratio दे रखा है किस चीज का ratio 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 of amounts दे रखा है हम तो यह लिखेंगे ratio of amount is equal to 5 is to 7 अब ratio के साबसे में आपका पहले पढ़ा चुक हूं इसी कंदा ले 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 लेते हैं तो हमारा first amount कितना हो जाएगा first amount हो जाएगा हमारा 5y and second amount हमारा क्या हो जाएगा वह जाएगा मारा 7y and according to problem आप जानते हैं अगर हम इन दोनों को plus करेंगे तो हम आपस 84 आना चाहिए कि नमने 84 को इस ratio में distribute कर चुके हैं यह हो जाएगा 5y plus 7y is equal to 84 अब इन दोनों को कर लेते ही हो जाएगा 12y is equal to 84 then यहां से इसको distribute and transpose कर देते हैं 12 को तो यह divide में चला जाएगा 10 12 7 84 y is equal to as 7 अब हमें कुछ नहीं करना है जो y की value निकली है उसको पूट कर देते हैं ratio के अंदर so first amount हमारा कितना हो जाएगा 5y यानि 5 into 7 is equal to 1 rupees 35 now moving on second amount वह हमारा कितना हुआ 7y यह हमारा देपलेश हो जाएगा 7 से 77 कितना हुआ rupees 49 question number 8 part number first हम कर चुके है second part विकल बैसी होना है जैसे हमने first part करा है now moving on third part यहां लेंट दे रहिए 1 meter 71 cm इसे हमने distribute करा है in the form of the ratio 11 to 8 अब देखें यहां पर 2 unit है 1 meter 71 cm so look at the solution carefully सबसे पहले हम जो length है 1 meter 71 cm इसे हम change कर देंगे in single unit यानि हम पास होजागा 171 cm because you know variable that 1 meter is equal to 100 cm now moving on अब देखें रेशियो किस चीज का रेशियो यह लेंद का है so ratio of length is equal to 11 is to 8 अब देखें के साबसे जो first length है हमारी first length वो कितनी हो गई 11 y and second length हमारी कितनी हो गई is equal to 8 y and according to problem आप जानते हैं अगर हम इन दोनों को plus कर दें 11 y plus 8 y तो कितना आना चाहिए 171 and after adding here we will get 19 y is equal to 171 उसकी बाद यहां पर आपको कुछ नहीं करना है ट्रांसपोस कर देंगे 171 upon 19 then 99 आप y is equal to 99 आप आप सो first length हमारे कितनी हो जाएगी first length is equal to 11 y means 11 into 9 is equal to 99 cm now second length वो कितना है हमारा 8 y तीकिए अब यहां पर रोजएगा एट इन्टू 9 यहां यहां जगा एट नाइन्टा सेवेंटी टू सेंटी मीटर है नमुविवन कुछ नमर एट पार्ट नमर फोर तरी लीटर सबसे पहले हम 3 लीटर को चेंज कर देंगे मिली लीटर के अंदर हमारा 3000 विलीटर अब रिश्यू क्या दे रिखा है में रिखा है वन इस यह तूट तो इस तो थी मैंने आप से पहले कहाता है जब भी रिखा होता था ता मैं इसने गई लगाकर एक वैल्यू में चेंज कर देते हैं तो यहां पार जागा मैं आपको पड़ा चुपा हूं कि अगर हम इन तीनों को प्लस कर दें तो कितना आना चाहिए हमारे पास 3000 आ जाएगा किनके इसका टोटल अमाउंट यह है 3000 यह थी थाओजन यह थी लिटर value is equal to 1y means 1 into 500 यह हो जाएगा हमारा 500 मिलिलिटर नव मुविंगान second value जिए second value कितनी है 2y means 2 into 500 यह हो जाएगा आपका 1000 मिली लिटर 1000 मिलीटर कि स्की है लिग देंगा तो यह ति यह पर हम वल लिटर लिख देंगाया Moving on, third value, third value कितनी ही आपकी, 3 by means 3 into 500, ये कितना हो जाएगा, 1500 ml, यहनी 1500 ml का मतलब हो 1.5 liter.